Hello everyone, welcome back to our channel. आपके एम्प्लॉयर ने आपका टैक्स न्यू रिजीम के हिसाब से डिडक्ट कर लिया है या फिर आपके एम्प्लॉयर ने आपका टैक्स Old Tax Regime के हिसाब से डिडक्ट कर लिया है, लेकिन आप रिजीम को स्विच करना चाहते हैं, तो आप ITR filing के टाइम पर इसे कैसे स्विच करेंगे, चलिए आज के वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करेंगे। Old Tax Regime में 87A का रिबेट 5 लाख रुपए तक की इनकम पर है, जहां पर आपका टैक्स निल हो जाता है। वहीं अगर आप न्यू टैक्स रिजीम में जाते हैं तो 87A का रिबेट 7 लाख रुपए तक की इनकम पर है। रिजीम्स में स्विच ओवर करना पॉसिबल है, लेकिन प्रोविजंस अलग-अलग हैं। सैलरीड पर्सन्स के लिए अलग टर्म्स एंड कंडीशंस हैं और अगर आप बिजनेस पर्सन हैं तो आपके लिए अलग टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। सबसे पहले हम सैलरी वालों के लिए बात करेंगे कि किस तरह से उनको रिजीम्स में स्विच ओवर करना है। अगर आप एक सैलरीड पर्सन हैं, आपकी कोई भी बिजनेस इनकम नहीं है या फिर आपकी कोई भी प्रोफेशनल इनकम नहीं है, तो आपके लिए कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है। आप हर साल स्विच ओवर कर सकते हैं। अगर आपने इस साल Old Tax Regime ली है तो आप next year new tax regime ले सकते हैं और उसके बाद फिर से आप Old Tax Regime में स्विच ओवर कर सकते हैं। तो कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है सैलरीड वालों के लिए। तो चलिए ITR filing start करते हैं। सबसे पहले ई फाइलिंग अकाउंट में लॉगिन कर लेंगे। इसके बाद हमें असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है 24-25। Online mode continue, start new filing, individual continue, select ITR form में 1। अगर आप शेयर ट्रेडिंग भी करते हैं तो आप ITR 2 फाइल करेंगे, नहीं तो आप ITR 1 फाइल कर सकते हैं। Taxable income more than the basic exemption limit पर क्लिक करेंगे और नीचे कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पर हमें बहुत सारे टैब दिखाई देते हैं जिनको कि हमें कंफर्म करते जाना है। सबसे पहले आता है पर्सनल इन्फॉर्मेशन। तो अगर आप रिजीम को स्विच करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन के टैब पर ही चेंज करना है। फिर इसके बाद आगे की जितनी भी ITR है वो एक ही तरह से भरी जाएगी, चाहे आप Old Tax Regime में जाएं और चाहे आप न्यू टैक्स रिजीम में जाएं। अगर आप चेक करना चाहते हैं कि कौन सी रिजीम आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी, किसमें आपको कम टैक्स देना पड़ेगा, तो वो भी आप यहीं से कर सकते हैं। चलिए हम आपको वो भी बताएंगे। सबसे पहले हम पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर आते हैं। अब यहाँ पर आपकी सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स रिफ्लेक्ट होती हैं, आपका रेसिडेंशियल एड्रेस, आपका कॉन्टैक्ट नंबर। सबसे पहले तो आपको नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉय हैं या पेंशनर हैं। इसके बाद हम इसमें नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमें एक कॉलम मिलता है, do you wish to exercise the option of opting out of new tax regime. ये जो हमारा फॉर्म है ये न्यू टैक्स रिजीम पर ही ओपन हुआ है, मतलब कि जो इसमें कैलकुलेशंस होंगी वो न्यू टैक्स रिजीम के हिसाब से ही होंगी। अगर आप Old Tax Regime में जाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर येस या नो का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आपको Old Tax Regime में जाना है तो आप येस पर क्लिक करेंगे।
और ये जो फॉर्म है ये आपका Old Tax Regime में कन्वर्ट हो जाएगा और आपकी जो भी टैक्स कैलकुलेशंस होंगी वो Old Tax Regime के हिसाब से ही होंगी। जब कैलकुलेशंस Old Tax Regime के हिसाब से होंगी तो क्या चेंज आएगा? सबसे पहले तो जो डिडक्शंस आप क्लेम करना चाहते हैं एट्टी सी से लेकर के एट्टी यू तक, वो सब आप क्लेम कर सकते हैं। एच आर ए का डिडक्शन आप क्लेम, एग्जेम्पशन आप क्लेम करना चाहते हैं तो वो क्लेम कर सकते हैं। एटी सेवन ए का रिबेट आपको सिर्फ पाँच लाख रुपए तक की इनकम पर ही मिलेगा। तो ये सारे चेंजेस हो जाएंगे फॉर्म के अंदर और अकॉर्डिंगली उसी हिसाब से आपका टैक्स भी कैलकुलेट हो जाएगा। जो भी tax slab rate old tax regime में दिए हुए हैं उसी हिसाब से आपका टैक्स कैलकुलेट होगा। लेकिन अगर हम यहाँ नो पर क्लिक कर देंगे तो ये हमारा न्यू टैक्स रिजीम में कन्वर्ट हो जाएगा। और अगर आपने कोई भी डिडक्शंस क्लेम किए हैं एट्टी सी से लेकर के एट्टी यू तक, तो वो सारे आपके वहाँ से हट जाएंगे और जो भी कैलकुलेशंस होंगी टैक्स की वो न्यू टैक्स रिजीम में जो भी स्लैब रेट दिया हुआ है उसी के हिसाब से होंगी। मतलब कि सैलरीड पर्सन्स के लिए यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप येस या नो पर क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म कन्वर्ट हो जाएगा और आप सिंपली अपनी आईटीआर को फाइल कर सकते हैं। पर्सनल इन्फॉर्मेशंस के बाद अब यहाँ पर आता है gross total income, total deductions, tax paid, total tax liability. ये सारे कॉलम्स आपको फिल कर लेने हैं जो कि आपके मोस्टली आपके ए I S से फिल हो जाते हैं। अगर कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन आप देना चाहते हैं तो वो आपको मैनुअली फिल करनी होती है। अब अगर आपको ये चेक करना है कि कौन सी रिजीम आपके लिए बेनिफिशियल है तो आप यहाँ पर सारे अमाउंट्स दे देंगे। इसके बाद आप रिजीम चेंज करके, जैसे हमने अभी पर्सनल इन्फॉर्मेशन में देखा था, आप रिजीम चेंज कर सकते हैं येस या नो पर क्लिक करके। तो आप रिजीम चेंज करके ये देख सकते हैं कि कौन सी रिजीम में आपका कम टैक्स बन रहा है। आपको यहाँ पे अमाउंट्स फिल कर देने हैं सारे। येस पर क्लिक करेंगे तो फॉर्म Old Tax Regime में कन्वर्ट हो जाएगा और सारी कैलकुलेशंस Old Tax Regime के हिसाब से आ जाएंगी। और अगर आप नो पर टिक करेंगे तो आपका फॉर्म न्यू टैक्स रिजीम में कन्वर्ट हो जाएगा और सारी कैलकुलेशंस न्यू टैक्स रिजीम के हिसाब से आ जाएंगी। अब बात करते हैं हम बिजनेस वालों के लिए। अगर सैलरी के साथ साथ आपकी बिजनेस इनकम या प्रोफेशनल इनकम भी है तो आपके लिए ना तो आई टी आर वन है और ना ही आई टी आर टू है। आप फाइल करेंगे आई टी आर थ्री या फिर आई टी आर फोर। अगर आप बैलेंस शीट वगैरह मेंटेन नहीं करते हैं और प्रिजम्पटिव बेसिस पर अपना प्रॉफिट दिखाना चाहते हैं तो आप आई टी आर फोर फाइल करेंगे। और अगर आपकी सैलरी भी है, बिजनेस इनकम भी है और साथ ही साथ आप शेयर ट्रेडिंग भी करते हैं, अगर ये तीनों चीज़ें हैं तो फिर आप आई टी आर थ्री फाइल करेंगे। अब हम आई टी आर फोर पर आ जाते हैं और बिजनेस वालों के लिए क्या प्रोविजंस हैं वो देखेंगे। अब हम आई टी आर फोर पर आ गए हैं। इसमें हम रिटर्न समरी पर आएंगे। सेम उसी तरह से हमें यहाँ पर भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जाना है और यहीं पर जाकर हम चेंजेस करेंगे कि हमें Old Tax Regime में जाना है या फिर न्यू टैक्स रिजीम में जाना है। लेकिन यहाँ पर चेंज है, सैलरीड पर्सन से बहुत ही अलग है ये चीज़। चलिए यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब सेम उसी तरह से यहाँ पर भी नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट चूज़ कर लेना है। इसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हमसे ऑप्शन पूछता है कि आप कौन सी रिजीम में जाना चाहते हैं। अगर हम नो पर क्लिक करेंगे तो ये फॉर्म न्यू टैक्स रिजीम में रहेगा और जो कैलकुलेशंस होंगी वो न्यू टैक्स रिजीम के हिसाब से ही होंगी। लेकिन अगर हम येस पर क्लिक करते हैं तो ये फॉर्म हमारा Old Tax Regime में कन्वर्ट हो जाएगा और जो ये कैलकुलेशंस होंगी टैक्स की वो सारी Old Tax Regime के हिसाब से ही होंगी। लेकिन यहाँ पर एक चेंज क्या आएगा कि अगर आप Old Tax Regime में जाना चाहते हैं और आपकी बिजनेस इनकम है तो आपको एक फॉर्म फिल करना होगा, फॉर्म टेन आई ई ए। बहुत छोटा सा फॉर्म है और इस फॉर्म को आपको ई वेरीफाई भी करना है। ई वेरीफाई करने के बाद आप यहाँ पर फॉर्म की डेट ऑफ फाइलिंग देंगे और यहाँ पर फॉर्म का एक्नॉलेजमेंट नंबर देंगे। इतना करते ही आपका ये जो आईटीआर फॉर्म है ये Old Tax Regime में कन्वर्ट हो जाएगा और कैलकुलेशंस Old Tax Regime के हिसाब से हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पर आपको ये ऑप्शन बहुत सोच समझ के चूज़ करना है, क्योंकि ये जो फॉर्म है टेन आई ई ए, इसे अगर आपने एक बार ई वेरीफाई कर दिया, एक बार आपने इसे फाइल कर दिया, तो फिर इसे कैंसिल करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। इसलिए आपको कौन सी रिजीम में जाना है ये आपको डिसाइड कर लेना है, उसके बाद ही आपको इस फॉर्म को फिल करना है। बाकी का आईटीआर फॉर्म बिल्कुल सेम है जैसे कि आईटीआर फॉर्म्स फाइल किए जाते हैं, बस चेंज जो हुआ है वो बस यहीं पर है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन के टैब पर आपको आकर यहाँ पर ये चेंजेस कर देने हैं। चलिए अब बात करते हैं स्विच ओवर की, कि क्या बिजनेस पर्सन्स हर साल स्विच ओवर कर सकते हैं। अगर आपने इस साल Old Tax Regime ले ली तो क्या आप अगले साल न्यू टैक्स रिजीम ले सकते हैं? तो सैलरीड पर्सन्स की तरह बिजनेस पर्सन्स के लिए ये इतना ईजी नहीं है। सैलरीड पर्सन्स के लिए कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं था, लेकिन बिजनेस पर्सन्स के लिए रेस्ट्रिक्शन है। रेस्ट्रिक्शन क्या है कि अगर आपने एक बार न्यू टैक्स रिजीम ले ली और फिर आप उसे छोड़कर Old Tax Regime में चले गए, तो फिर इसके बाद आपको न्यू टैक्स रिजीम में आने का मौका नहीं मिलेगा पूरे लाइफ टाइम। मतलब कि न्यू टैक्स रिजीम आपको पूरे लाइफ टाइम में सिर्फ एक ही बार मिलती है। अगर आपने एक बार न्यू टैक्स रिजीम को छोड़ दिया तो फिर आप वापस से न्यू टैक्स रिजीम में नहीं आ सकते हैं। फिर आपको हर साल Old Tax Regime के हिसाब से ही अपनी आईटीआर फाइल करनी होगी। लेकिन ये कंडीशन तभी तक है जबकि आपके पास बिजनेस इनकम है। अब मान लेते हैं कि कभी इन फ्यूचर आप बिजनेस छोड़ देते हैं और आपकी सिर्फ सैलरी इनकम हो जाती है, तब आप सैलरीड पर्सन्स की कैटेगरी में आ जाएंगे और फिर आप रिजीम्स में स्विच ओवर हर साल कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही आपकी बिजनेस इनकम वापस से आएगी तो फिर से आपके ऊपर यही प्रोविजंस एप्लीकेबल हो जाएंगे। चलिए अब देख लेते हैं कि ये जो फॉर्म टेन आई ई ए है जो आपको Old Tax Regime में जाने के लिए फिल करना होगा, ये हमें पोर्टल पर कहाँ मिलेगा। तो इसके लिए हम ऊपर ई फाइल में आएंगे, यहाँ पर income tax forms, file income tax forms, यहाँ पर सबसे पहला फॉर्म आपको मिल जाएगा determination of tax in certain special cases form ten I E A। इसे ओपन करेंगे, यहाँ पर असेसमेंट ईयर 24-25 लेके कंटिन्यू करेंगे।
Let's get started. अब यहाँ पर हमें ये फॉर्म फिल करना है। बहुत छोटा सा फॉर्म है। यहाँ पर पूछ रहा है do you have income from business profession, यहाँ पर येस कर देंगे। Due date applicable for the return of income thirty first July है ड्यू डेट, कंटिन्यू कर देंगे, येस। अब यहाँ पर ये तीन टैब आते हैं, इन्हें हमें कंफर्म करना है। सबसे पहले है बेसिक इन्फॉर्मेशन, फिर है एडिशनल इन्फॉर्मेशन और फिर है डिक्लेरेशन। यहाँ पे कुछ भी हमें खास करना नहीं है, सिर्फ ओपन करके इसे वेरीफाई करना है। इसके बाद हम प्रीव्यू देखेंगे और इसे ई वेरीफाई करेंगे, ये फॉर्म फाइल हो जाएगा। फाइलिंग के बाद आपको इसका एक्नॉलेजमेंट नंबर मिल जाएगा। वो एक्नॉलेजमेंट नंबर आप अपने आईटीआर फॉर्म में दे देंगे, डेट ऑफ फाइलिंग दे देंगे और आपका फॉर्म Old Tax Regime में कन्वर्ट हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe and healthy. Bye bye.